Hello guys, welcome back to my channel. हमारे लिप्स के अराउंड, माउथ के अराउंड जो हमें पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम हो जाती है तो उसको दूर करने के लिए आज मैं आपके साथ इफ़ेक्टिव रेमेडी शेयर कर रही हूँ। हाँ, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेमेडी है। एंड जो हमने इस डीआईवाई रेमेडी में जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो बहुत ही ईजिली आपको आपके किचन में मिल जाएंगे, तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको इसको रेगुलरली फॉलो करना पड़ेगा, आपको ये कोई भी रिएक्शन नहीं करेंगे क्योंकि हमने जो इसमें इंग्रेडिएंट ऐड किया है वो नेचुरली इंग्रेडिएंट्स हैं। अगर आपको किसी भी इंग्रेडिएंट से प्रॉब्लम हो तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। इस रेमेडी को सभी यूज़ कर सकते हैं, गर्ल्स बॉयज़ सब इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं। बताती हूँ ये रेमेडी क्या है और इसे कैसे यूज़ करना है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बाउल में टू टेबल स्पून ग्राम फ्लोर चाहिए और इसमें हम half tablespoon wild turmeric add करेंगे। हम इसमें हाफ लेमन ऐड करेंगे। अगर आपको लेमन जूस सूट नहीं करता है तो आप पोटैटो जूस भी ले सकते हैं। लास्ट में two tablespoon curd add करना है एंड इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही में लैक्टिक एसिड होता है जो Dark स्पॉट और पिगमेंटेशन को रिमूव करता है और स्किन को मॉइस्चराइज करता है। इसको अच्छे से मिक्स करना है। इस पैक को हम वन वीक तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। इस पैक को अप्लाई करने से पहले फेस को अच्छे से वॉश करना है। उसके बाद जहाँ भी पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम हो रही है वहाँ इसको अप्लाई करना है। इसमें हमने बेसन ऐड किया है जो कि एक नेचुरल क्लिनजर है जो हमारी डेड स्किन सेल्स को रिमूव करता है। और हमने इसमें लेमन जूस ऐड किया है। लेमन जूस में विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो स्किन की पिगमेंटेशन को और डार्कनेस को रिमूव करने में हेल्प करता है। इस पैक को मैंने अपने लिप्स के अराउंड अप्लाई किया है। आप चाहें तो अपने पूरे फेस पर इस पैक को अप्लाई कर सकते हैं। और हमने इसमें जो वाइट टर्मरिक ऐड की है वो हमारे पिगमेंटेशन को, Dark spots को और जो एक्ने के स्कार्स को रिमूव करता है। ये दस से पंद्रह मिनट में अच्छे से सूख जाएगा, तो इसको हमें अच्छे से रिमूव करके नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। को वन वीक तक डेली अप्लाई करना है। वन वीक के बाद इसको वन डे का गैप करके यूज़ करना है और फिर बाद में वीक में दो बार इसका यूज़ करना है।
वॉश करने के बाद आपको डैप डैप कर कर ही इसे पोंछना है और आपको देखना है इसका रिजल्ट दिखना स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप है मॉइस्चराइज़र। आप कोई भी अपना फेवरेट मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं। मॉइस्चराइज़र यूज़ करने से आपके फेस पे जितने भी ब्लेमिशेस होते हैं वो रिड्यूस हो जाते हैं एंड आपकी स्किन हाइड्रेट रहती है ऑल टाइम। आप देख सकते हैं मेरी स्किन कितनी ग्लोइंग लग रही है आफ्टर मॉइस्चराइज़र। तो ये थी आज की हमारी डीआईवाई होम रेमेडी। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.